आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, हम पढ़ रहे थे एक पाठ जिसका शीर्षक है नई समस्याएँ, और यह पाठ कक्षा आठ की पुस्तक भारत एक खोज से लिया गया है और इस पाठ के लेखक पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हैं। और इस पाठ में लेखक ने बताया कि किस प्रकार से हमारे भारत देश में एक के बाद एक नई समस्याएँ आने लगी। अब लेखक ने लिखा है कि समन्वय और मिली-जुली संस्कृति का विकास कबीरदास, गुरु नानक और अमीर खुसरो के। तो इस पाठ के शीर्षक में हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार से कबीरदास, गुरु नानक और अमीर खुसरो ने हमारे भारतीय साहित्य को जिंदा रखा है। लेखक ने लिखा है कि भारत पर मुस्लिम आक्रमण की या भारत में मुस्लिम युग की बात करना गलत और भ्रामक है। नेहरू जी का मानना है कि भारत पर मुस्लिम आक्रमण या भारत में मुस्लिम युग की बात करना गलत और भ्रम पैदा करने वाला है। इस्लाम ने भारत पर आक्रमण नहीं किया, वह भारत में कुछ सदियों के बाद आया। लेखक ने बताया है कि जो इस्लाम है, इस्लाम एक धर्म है, तो इस्लाम ने हमारे भारत पर आक्रमण नहीं किया है और वह तो भारत के में कुछ सदियों के बाद ही आया है। तो आक्रमण तो हमारे भारत पर तुर्कों, जिसको हमने पढ़ा है अपने पहले वीडियो में कि महमूद गजनवी तो जो कि तुर्की का था, तो महमूद गजनवी ने किया था, अफगानों ने किया था और उसके बाद तुर्क, मंगोल या मुगल आक्रमण हुआ है। तो लेखक ने इस पार्ट में हमें बताया कि हमें किसी भी धर्म के खिलाफ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि जो इस्लाम धर्म है वो हमारे देश पर उसमें आ, उसने आक्रमण नहीं किया है। यही हमें जो हमारे देश में भारत में मुस्लिम युग की बात करना भी हमारे लिए गलत है, क्योंकि हमारे भारत पर ना तो इस्लाम ने आक्रमण किया है और ना ही मुस्लिम युग ने, और वह तो भारत में कुछ सदियों बाद ही आ गया था। सही आक्रमण तो हमारे देश पर तुर, तुर्की राज जिसने का नाम महमूद गजनवी था, तो उसने किया था, अफगानों ने किया था, और उसके बाद जो मंगोल का जो राजा था तैमूर लंग, तो और उसके बाद मुगलों ने आक्रमण किया था। इनमें से बाद के दो आक्रमण महत्वपूर्ण थे। लेखक बता रहे हैं कि इनमें से जो बाद के दो दो आक्रमण थे वह बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण थे। अफगानों को हम भारत के सीमावर्ती समुदाय कह सकते हैं, क्योंकि जो हमारे अफगान है वह हमारे भारत के सीमावर्ती प्रदेश से लगा हुआ है, इसलिए अफगानों को तो हम अपने भारत का सीमावर्ती समुदाय कह सकते हैं, जो भारत के लिए पूरी तरह अजनबी भी नहीं माने जा सकते थे और जो हमारे भारत के लिए अजनबी नहीं थे। उनके राजनीतिक शासन के काल को हिंद अफगान युग कहा गया है और उन्होंने जब हमारे भारत पे शासन किया तो उनके जो राजनीतिक शासन था तो उसके काल को हिंद अफगान युग माना गया है। मतलब उसमें अफगानी अफगान का भी कला संस्कृति थी और हिंदू की भी कला संस्कृतियां थी, इसलिए उसे हिंदू कला अफगान युग कहा गया है। मुगल भारत के लिए भारत के और अजनबी लोग थे। जो मुगल थे वह भारत के लिए थे और अजनबी लोग थे, फिर भी वे भारतीय ढांचे में बड़ी तेजी से समा गए और इन्होंने हिंद मुगल युग की शुरुआत की। लेखक ने हमें बताया है कि किस प्रकार से जो मुगल मुगल शासक हैं तो मुगल शासक भारत के लिए बाहर के और अजनबी लोग थे, लेकिन फिर भी वे हमारे भारतीय ढांचे में बड़ी तेज़ी से समा गए और उन्होंने हमारे भारतीय कला और सभ्यता को अपनाया और साथ ही साथ एक नए युग की शुरुआत हुई जिसका नाम था हिंद मुगल युग। लेखक ने लिखा है कि अफगान शासक और जो लोग उनके साथ आए वे भी भारत में समा गए और जितने भी अफगानी शासक आए हैं और उनके साथ जो भी लोग भारत में आए वह भारत की संस्कृति और कला में पूरी तरह रच बस गए थे और उनके परिवारों का पूरी तरह भारतीयकरण हो गया था। भारतीयकरण मतलब उन्होंने भारतीय संस्कृति को अपना लिया था। भारत को वे अपना घर और बाकी सारी दुनिया को विदेश मानने लगे थे और फिर वो भारत को ही अपना घर मानते थे और और जितने भी लोग हैं विदेश के उन्हें सारी दुनिया को वो विदेश मानने लगे थे। राजनीतिक झगड़ों के बावजूद उन्हें सामान्यतः इसी रूप में स्वीकार कर लिया गया और राजपूत राजाओं में से बहुतों ने उन्हें अपना अधिराज मान लिया। लेखक बता रहे हैं कि भले ही हमारे बीच कितने ही राजनीतिक झगड़े हुए, लेकिन राजनीतिक झगड़ों के बावजूद हम और हम लोगों ने उन्हें उनके उसी रूप में स्वीकार किया और राजपूत राजाओं में से भी बहुत सारे राजाओं ने अपना अधिराज मान लिया। मतलब जब मुगल शासकों ने हमारे उस पर आक्रमण किया था भारत में तो बहुत सारे राजपूत राजा ऐसे हुए थे जिन्होंने उन्हें अपना लिया था और अपना अधिराज मान लिया था। पर कुछ ऐसे राजपूत सरदार थे जिन्होंने उनकी अधीनता स्वीकार अस्वीकार कर दी और भयंकर झगड़े हुए। लेखक बता रहे हैं, लेकिन अभी भी कुछ जो राजपूत सरदार थे उन्होंने उनकी अधीनता मतलब उनके अधीन रहकर कार्य करने की जो बात थी उसे अस्वीकार कर दिया और उसका फलस्वरूप बहुत ज़्यादा झगड़े हुए और उन, उन लोगों के मध्य आपस में युद्ध हुए। क्योंकि जो राजपूत राजा थे, कुछ राजपूत राजाओं ने तो उन्हें अपना अधिराज मान लिया था, लेकिन जो बाकी के राजपूत राजा थे वो अभी भी इस बात से अस्वीकार कर रहे थे और उसके कारण बहुत ज़्यादा झगड़े हुए थे। दिल्ली के प्रसिद्ध सुल्तान फिरोज शाह की माँ हिंदू थी और जो दिल्ली के जो प्रसिद्ध सुल्तान थे उनकी जो माँ थी फिरोज शाह की माँ, वह हिंदू थी। यही स्थिति गया गयासुद्दीन तुगलक की थी। हम सभी जानते हैं कि हमारे भारत में तुगलक वंश वंश का एक वक्त बहुत बड़ा साम्राज्य था। तो ये जो गयासुद्दीन तुगलक के था, तो लेखक ने बताया है कि जो दिल्ली के प्रसिद्ध सुल्तान फिरोज शाह की माँ भी हिंदू थी और यही स्थिति गयासुद्दीन तुगलक की भी थी, मतलब उनकी माँ भी एक हिंदू ही थी। अफगानी, तुर्की और हिंदू सामंतों के बीच विवाह होते थे, पर आमतौर पर नहीं। लेखक ने बताया कि अफगानी, तुर्की और हिंदू सामंतों के बीच तो विवाह होते थे, लेकिन अक्सर नहीं होते थे। दक्षिण भारत में गुलबर्ग के मुस्लिम शासक ने विजयनगर की हिंदू राजकुमारी से बहुत धूमधाम से विवाह किया था। हम सभी जानते हैं कि जो हमारे दक्षिण भारत का एक एक बहुत ही बहुत ही बड़ा साम्राज्य, समृद्धशाली साम्राज्य था, जिसका नाम था विजयनगर। तो दक्षिण भारत में गुलमर्ग के जो मुस्लिम शासक थे, उन्होंने विजयनगर की हिंदू राजकुमारी से बहुत धूमधाम से विवाह किया था। इस दौर में कुशल प्रशासन का विकास हुआ और यातायात के साधनों में विशेष रूप से सुधार हुआ। लेखक बता रहे हैं कि इस दौर में मतलब जब हमारे देश में बाहरी आक्रमणकारी आक्रमण कर रहे थे तो हमारे इस दौर में एक कुशल प्रशासन का विकास भी हुआ और हमारे यातायात के साधन मतलब आवागमन के जो भी साधन होते हैं, उनमें विशेष रूप से सुधार हुआ, मुख्यतः सैनिक कारणों से। सरकार अब और अधिक केंद्रीकृत हो गई है। गोखी उसने इस बात का ध्यान रखा कि स्थानीय रीति रिवाजों में हस्तक्षेप ना करें। तो लेखक ने बताया कि उस वक्त की जो सरकार थी, वो अधिक केंद्रीकृत हो गई थी। उसने इन सब बातों का ध्यान रखा था कि जो उनके रीति रिवाज हैं, उनके रीति रिवाजों में कोई हस्तक्षेप ना करें। शेर शाह शेर शाह सूरी जो कि एक मुगल शासक थे तो जिसने मुगल काल के आरंभ में हस्तक्षेप किया था, अफगान शासकों में सबसे योग्य था। लेखक बता रहे हैं जो शेरशाह सूरी था तो जो अफगानी शासक था तो उसमें वो सबसे योग्य शासक था। उसने ऐसी मालगुजारी व्यवस्था की नींव डाली जिसका आगे चलकर अकबर ने विकास किया। और जो शेरशाह था तो उसने एक प्रकार की मालगुजारी व्यवस्था का शुरुआत की और जिसके बारे में और जिस मालगुजारी व्यवस्था की शेरशाह ने शुरुआत की थी तो बाद में जो मुगल शासक के जो मुगल शासक थे जो अकबर तो उन्होंने भी इसका विकास किया। अकबर के प्रसिद्ध राजस्व मंत्री टोडरमल की नियुक्ति पहले शेरशाह ने ही की थी। हिंदुओं की क्षमता का अफगान शासक अधिकाधिक उपयोग करते गए। लेखक ने बताया कि अकबर के जो प्रसिद्ध राजस्व मंत्री थे, राजा टोडरमल तो उनकी नियुक्ति सूर शाह ने, शेर शाह ने ही की हुई थी। और जो हिंदुओं की क्षमता था तो जो अफगानी शासक थे, वह उसका बहुत अधिक प्रयोग कर रहे थे। भारत और हिंदू धर्म पर अफगानों की विजय का दोहरा असर पड़ा। लेखक ने बताया है कि किस प्रकार से भारत और हिंदू धर्म पर हमारे अफगानों की विजय का जो दोहरा दोहरा असर पड़ा था। तत्काल प्रभाव यह पड़ा कि लोग अफगान शासन में पड़ने वाले क्षेत्रों से दूर भागकर दक्षिण की ओर चले गए थे। लेखक का मानना है कि जो अफगान शासन में पड़ने वाले जितने भी क्षेत्र थे तो उन क्षेत्रों से लोग भागकर दक्षिण की ओर चले गए थे और जो लोग वहाँ पर बचे रहे, उन्होंने विदेशी तौर तरीकों और प्रभावों से अपने को बचाने के लिए वर्ण व्यवस्था को और कठोर बना दिया था। वर्ण व्यवस्था का मतलब है कि समाज को उसके व्यवसाय के आधार पर चार भागों में बांट दिया था। तो जितने भी लोग बचे रहे, उन्होंने अपने अपने आप को बचाने के लिए विदेशी तौर तरीके और प्रभावों से अपने को बचाने के लिए वर्ण व्यवस्था को और कठोर बना दिया था। दूसरी ओर विचारों और जीवन दोनों में इस विदेशी ढंग की ओर धीरे धीरे लोगों का रुझान पैदा होने लगा। लेखक बता रहे हैं कि एक ओर तो लोगों ने इन सारे तौर तरीकों से बचने के लिए वर्ण व्यवस्था को और कठोर बना दिया और दूसरी ओर इन्हीं विचारों और जीवन को दोनों में इस विदेशी ढंग की ओर से धीरे धीरे लोगों का रुझान भी बढ़ता गया। परिणाम स्वरूप समन्वय अपने आप अपने आप रूप लेने लगा। वास्तुकला की नई शैलियाँ उपजी, खाना पहनना बदल गया और जीवन अनेक रूपों में प्रभावित हुआ। तो लेखक कह रहे हैं कि जब लोगों ने धीरे धीरे इन विदेशी विदेशी ढंग की ओर धीरे धीरे लोगों का जब रुझान पैदा हुआ, उनकी रुचि बढ़ने लगी तो इनका परिणाम ऐसा हुआ कि लोगों में आपस में समन्वय होने लगा था। और हमारे भारत में जितनी भी वास्तुकला की जो नई शैलियाँ इसके परिणाम स्वरूप हमारे भारत में वास्तुकला की नई शैलियाँ भी उपजी और हमारा खाना पीना भी बदल गया और हमारा जो जीवन था वह अनेक रूपों में प्रभावित हुआ। और यह समन्वय संगीत में विशेष रूप से दिखाई देता है और जो हमारा जो संस्कृतियों का जो समन्वय था, यह हमारे संगीत में विशेष रूप से दिखाई दिया। भारत की प्राचीन शास्त्रीय पद्धति का अनुसरण करते हुए उसने कई दिशाओं में विकास किया। लेखक बता रहे हैं कि हमारी जो भारत की जो प्राचीन शास्त्रीय पद्धति है तो इन देश, इन विदेशों ने भी उसी पद्धति का अनुसरण करते हुए उसका कई देशों में में विकास किया। देशों ने कई दिशाओं में विकास किया। फारसी भाषा दरबार की सरकारी भाषा बन गई थी और अब जो फारसी भाषा थी, वह उस दरबार की सरकारी भाषा बन गई थी और फारसी के बहुत से शब्द बोलचाल की भाषा में प्रवेश कर गए थे। इनके साथ ही जन भाषाओं का भी विकास किया गया था। लेखक ने बताया कि जो फारसी भाषा थी, वह दरबारी की सरकारी भाषा बन गई थी और अब फारसी भी, फारसी भाषा भी अब बोलचाल में में लोग प्रयोग करने लगे थे। भारत में जिन दुर्भाग्यपूर्ण बातों में वृद्धि हुई, उनमें एक पर्दा प्रथा थी। तो लेखक बता रहे हैं कि हमारे भारत में जो सबसे दुर्भाग्यपूर्ण वृद्धि हुई थी, वो थी पर्दा प्रथा। किस प्रकार से हमारे भारत में पर्दा प्रथा का विकास हुआ, ऐसा क्यों हुआ यह स्पष्ट नहीं, पर भारत में पर्दा प्रथा का विकास मुगल काल में तब हुआ जब यह हिंदुओं और मुसलमानों दोनों में पद और आदर की निशानी समझा जाने लगा। तो लेखक ने बताया है कि हमारे भारत में किस प्रकार से पर्दा प्रथा का विकास हुआ और यह विकास तब हुआ जब मुगल काल में, जब मतलब जब मुगल शासक हमारे भारत में राज कर रहे थे, तो मुगल काल में जब हिंदू और मुसलमान दोनों में अपने पद और अपने सम्मान की आदर की निशानी समझा जाने लगा। औरतों को अलग पर्दे में रखने की यह प्रथा उन इलाकों में ऊँचे वर्गों में विशेष रूप से फैली जहाँ मुसलमानों का प्रभाव सबसे अधिक था। लेखक बता रहे हैं कि जो औरतों को पर्दे में रखने वाली जो प्रथा है तो वह वहाँ पर ज़्यादा फैली थी जहाँ पर मुसालों का, मुसलमानों का प्रभाव सबसे अधिक था। तो हम सभी जानते हैं कि हम आप देखते हैं जो हमारे आज आधुनिक भारत में भी जितनी भी मुस्लिम औरतें हैं वो वो अधिकतर बुरके में दिखाई देती हैं, क्योंकि वहाँ पर अभी भी पर्दा प्रथा उसी रूप में चली आ रही है। तो औरतों को अलग रखने में, अलग पर्दे में रखने की यह प्रथा उन इलाकों में ऊँचे वर्गों में विशेष रूप से फैली जहाँ पर मुसलमानों का सबसे अधिक प्रयोग अधिक सबसे अधिक था। यानी उस मध्य और विशाल पूर्वी प्रदेश में जिसमें दिल्ली, संयुक्त प्रांत, राजपूताना, बिहार और बंगाल आते हैं। लेकिन अजीब बात यह है कि पंजाब और सरहदी सूबे में जो मुख्यतः इला, मुस्लिम इलाके थे, पर्दे की प्रथा उतनी कड़ी नहीं थी। तो लेखक बता रहे हैं कि ये जो पर्दा प्रथा है, वह वहाँ पर ज़्यादा फैली थी जहाँ पर मुसलमानों का ज़्यादा प्रभाव था। तो इस हिसाब से मध्य और विशाल पूर्वी प्रदेश में, दिल्ली में, संयुक्त प्रांत में, राजपूताना मतलब जितना भी हमारा राजस्थान है वो वहाँ पर, बिहार में और बंगाल में, ये सब यहाँ पर पर्दा प्रथा ज़्यादा थी। लेकिन अगर एक अजीब बात यह है कि जो पंजाब और जितने भी सीमा से लगे हुए जितने भी सूबे थे तो वहाँ पर तो मुख्यतः मुस्लिम इलाके ज़्यादा थे, लेकिन वहाँ पर पर्दा प्रथा इतनी कड़ी नहीं थी। दिल्ली में अफगानों के प्रतिष्ठित होने के साथ पुराने और नए के बीच एक समन्वय रूप ले रहा था। लेखक बता रहे हैं कि जिस तरह से दिल्ली में अब अफगान, अफगानी शासक हो गए थे, अफगानों का शासन था, तो दिल्ली में अफगानों के प्रतिष्ठित होने के साथ साथ पुराने और नए के बीच एक समन्वय का रूप ले रहा था। इनमें से अधिकतर परिवर्तन, इनमें से अधिकतर परिवर्तन था वह उच्च वर्गों में अमीर उमरावों में हुए। इनका असर विशाल जन समूह पर, विशेषकर देहाती जनता पर नहीं पड़ा। लेखक बता रहे हैं कि किस प्रकार से हमारा जो दिल्ली में अफगान जब प्रतिष्ठित हुए तो पुराने और नए का एक बीच एक समन्वय बनने लगा था। इनमें से जो अधिकतर परिवर्तन था वह सिर्फ उच्च वर्गों में हुआ और अमीर उमरावों में ही हुए, लेकिन इनका असर हमारे आम जनता पर, विशेषकर देहाती मतलब गाँव की जनता पर नहीं पड़ा। उनकी शुरुआत दरबारी समाज में होती थी और वे शहरों और कस्बों में फैल जाते थे। इस तरह उत्तरी भारत में दिल्ली और संयुक्त प्रांत इसके केंद्र बने, ठीक उसी तरह जैसे ये पुरानी आर्य संस्कृति का केंद्र रही है। लेखक ने बताया कि जिस प्रकार से ये दिल्ली और उत्तरी भारत में संयुक्त प्रांत इन सारी चीज़ों के केंद्र बने, जिस प्रकार से ये हमारे भारत में सबसे पहले जो पुरानी आर्य संस्कृति थी, जब आर्य हमारे भारत देश में आए थे, तो जिस प्रकार से उत्तरी भारत और दिल्ली संयुक्त प्रांत ने इस, इस संस्कृति को अपनाया था, उसी प्रकार उन्होंने इन सारी समितियों, इन सारी संस्कृतियों को भी अपना लिया। पर इस आर्य संस्कृति का एक बड़ा हिस्सा दक्षिण की ओर खिसक गया था, जो हिंदू रूढ़िवादिता का गढ़ बन गया। लेखक कह रहे हैं और इन जो आर्य संस्कृति है इसका जो सबसे बड़ा गढ़ है, मतलब सबसे बड़ा जो केंद्र है, वह दक्षिण बन गया था। जब तैमूर के हमले से दिल्ली की सल्तनत कमजोर हो गई तो जौनपुर में एक छोटी सी मुस्लिम रियासत खड़ी हुई थी। लेखक बता रहे हैं कि जब तैमूर ने हमारे देश पर हमला किया था तो तैमूर के हमले से किस प्रकार से जो दिल्ली की सल्तनत थी वह कमजोर हो गई थी, तो जौनपुर जो कि एक संयुक्त प्रांत है तो वहां पर भी एक छोटी सी मुस्लिम रियासत खड़ी हो गई थी। पूरी पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान यह रियासत कला, संस्कृति और धार्मिक सहिष्णुता का केंद्र रही। और जब पूरी पंद्रहवीं शताब्दी के दौरान ये जो रियासत है वह किस प्रकार से कला, संस्कृति और धार्मिक सहिष्णुता का केंद्र रही थी। विकसित होती हुई आम भाषा, विकसित होती हुई आम भाषा हिंदी को यहाँ पर प्रोत्साहित किया गया और हिंदुओं और मुसलमानों के धर्मों के बीच समन्वय करने का प्रयास भी किया गया। लेखक बता रहे हैं कि जब यहाँ पर हमारे यहाँ पर नई अफगानों के तैमूर के आक्रमण के बाद जब दिल्ली सल्तनत पूरी तरीके से कमज़ोर हो गई, तब वहाँ पर एक अफगानी रियासत मतलब मुस्लिम रियासत खड़ी हुई। तो किस प्रकार से यहाँ पर यह रियासत कला, संस्कृति और धार्मिक सहिष्णुता का केंद्र बन गई और जो हमारी भाषा विकसित हो रही थी, हिंदी भाषा को भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन मिला और हिंदुओं और मुसलमानों के बीच धर्मों को लेकर भी जो समन्वय था तो उसको भी समन्वय करने का प्रयास भी किया गया। लगभग इसी समय उत्तर में सुदूर कश्मीर में एक स्वतंत्र मुस्लिम शासक जैनुल आबदीन को उसकी सहिष्णुता और संस्कृत के अध्ययन और प्राचीन संस्कृति को प्रोत्साहित करने के कारण बहुत यश मिला। तो लेखक ने बता रहे हैं कि जो कश्मीर में एक स्वतंत्र मुस्लिम शासक थे, जिनका नाम था जैनुल आबदीन तो उन्होंने किस प्रकार से वहाँ की सहिष्णुता और संस्कृत के अध्ययन और प्राचीन संस्कृति को प्रोत्साहन दिया, जिसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा यश मिला। पूरे भारत में यह नई उत्तेजना सक्रिय थी और नए विचार लोगों को परेशान कर रहे थे और साथ ही साथ हमारे पूरे भारत में इस प्रकार की उत्तेजना पूरे भारत में फैली हुई थी और जो ये हमारे भारत में जो नए विचार आ गए थे वो लोगों को परेशान भी कर रहे थे। भारत विदेशी तत्वों को आत्मसात करने का प्रयास कर रहा था और इस प्रक्रिया में थोड़ा बहुत खुद भी बदल रहा था और भारत जो था वह विदेशी तत्वों को ग्रहण, आत्मसात का मतलब होता है ग्रहण, तो विदेशी तत्वों को ग्रहण करने का जो प्रयास कर रहा था, जो विदेशी, विदेशियों ने हमारे भारत पर कब्जा कर लिया था, तो इस प्रक्रिया में थोड़ा बहुत भारत भी बदल रहा था, भारत में भी बदलाव हो रहे थे। इसी बीच कुछ नए ढंग के सुधारक खड़े हुए, जिन्होंने इस समन्वय का जानबूझकर समर्थन किया और अक्सर वर्ण व्यवस्था की निंदा या उपेक्षा की। पंद्रहवीं शताब्दी में दक्षिण में रामानंद और उनसे, उनके, उनसे भी अधिक प्रसिद्ध शिष्य कबीर हुए। तो लेखक ने बताया है कि इस बीच कुछ ऐसे नए रूप के जो सुधारक थे, हमारे समाज सुधारक थे, तो वो आए सामने और जिन्होंने इस समन्वय का जानबूझकर समर्थन किया और हमारे भारत में जो वर्ण व्यवस्था है उसकी निंदा की, मतलब उसकी बुराई की। पंद्रहवीं शताब्दी में दक्षिण भारत में रामानंद आए और उनके उससे, उनसे भी अधिक प्रिय प्रसिद्ध शिष्य कबीर हुए। कबीर की साखियाँ और पद आज भी बहुत लोकप्रिय हैं। तो हमने सभी ने अपनी पाठ्य पुस्तकों में कबीरदास जी की साखियाँ और उनके पद पढ़े हुए हैं। तो किस प्रकार से उनने हमारे भारत में वर्ण व्यवस्था की निंदा की हुई थी। उत्तर में गुरु नानक हुए, जो सिख धर्म के संस्थापक माने जाते हैं और जो सिख धर्म है उसके जो अनुयायी हैं, जिसके संस्थापक हैं गुरु नानक, तो वह भी इन, इसी श्रेणी में आते हैं। पूरे हिंदू धर्म पर इन सुधारकों के नए विचारों का प्रभाव पड़ा और इस्लाम में और भारत में इस्लाम का स्वरूप भी दूसरे स्थानों पर उसके स्वरूप से किसी तरह तक भिन्न हो गया। लेखक ने बताया कि जो जितने भी जे समाज सुधारक थे, गुरु नानक, कबीर और रामानंद, तो इन्हों इनके कारण पूरे हिंदू धर्म पर इन सुधारकों के नए विचार का एक प्रभाव पड़ा और हमारे भारत में भी इस्लाम का जो स्वरूप था वह दूसरे स्थानों पर उसके स्वरूप से किसी हद तक काफ़ी भिन्न का मतलब होता है काफ़ी अलग हो गया था।
इस्लाम में एकेश्वरवाद ने हिंदू धर्म को प्रभावित किया और हिंदुओं की अस्पष्ट बहुदेववाद का प्रभाव भारतीय मुसलमानों पर पड़ा। तो लेखक ने बताया कि किस प्रकार से इस्लाम में एकेश्वरवाद मतलब एक ही ईश्वर है, एक ही प्रभु है। तो एकेश्वरवाद ने हिंदू धर्म को प्रभावित किया और हमारे हिंदुओं के अस्पष्ट बहुदेववाद मतलब हमारे हिंदुओं में बहुत सारे देवी देवता होते हैं तो इसका प्रभाव भारतीय मुसलमानों पर पड़ा। इनमें से अधिकतर भारतीय मुसलमान ऐसे थे जिन्होंने धर्म परिवर्तन किया था और इनका पालन पोषण प्राचीन परंपराओं में हुआ था और वे अब भी उन्हीं से घिरे हुए हैं। उनमें बाहर से आने वालों की संख्या अपेक्षाकृत कम थी। तो लेखक बता रहे हैं ये जितने भी जो मुसलमान थे जो कि हमारे भारतीय हिंदूवाद से प्रभावित हुए थे तो इनमें से अधिकतर ऐसे मुसलमान थे जिन्हें, जिन्होंने अपना धर्म का परिवर्तन किया हुआ था। अर्थात वो हिंदू थे, हिंदू से मुस्लिम बन गए और मुस्लिम थे तो मुस्लिम से हिंदू बन गए। और उनका जो पालन पोषण है मतलब जब वो जिस जिस घर में बड़े बड़े हैं तो वहाँ भी प्राचीन परंपराएँ में रही हैं और वह अब भी उन्हीं प्राचीन, हमारे भारत की प्राचीन परंपराओं से घिरे हुए हैं और इनमें बाहर से आने वालों की संख्या बहुत ही कम थी। विदेशी तत्वों के भारत में अधिकाधिक आत्मसात होने का सबसे महत्वपूर्ण संकेत। लेखक नेहरू जी बता रहे हैं कि विदेशी तत्वों के भारत में अधिकाधिक आत्मसात होने का जो सबसे महत्वपूर्ण संकेत है, वह यह है कि उनके द्वारा देश की आम भाषा का प्रयोग था। गरचे दरबार की भाषा फारसी बनी रही। तो लेखक बता रहे हैं कि जो हमारे जो विदेशी तत्व थे तो वो किस प्रकार से हमारे भारत में ग्रहण कर लिए गए और उसका जो सबसे बड़ा कारण था वह यह था कि जितने भी विदेशी लोग थे वह हमारी भारतीय भाषा का प्रयोग करते थे। मतलब हमारी जो आम बोलचाल की भाषा होती थी उसका प्रयोग करते थे। भले ही गरचे का मतलब है भले ही भले ही दरबार की जो उनके जो दरबार की जो भाषा थी, जो राजकाज की जो भाषा थी वो फारसी भाषा थी, लेकिन उनकी जो भाषा थी वो देश की आम भाषा का ही प्रयोग करते थे। आरंभ के लेखकों में सबसे प्रसिद्ध अमीर खुसरो थे और जब मुगल कालीन शासन हमारे भारत में चल रहा था तो शुरुआत के जो भी लेखक थे उसमें से सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध थे अमीर खुसरो। और हमने आज भी बहुत सारी जगह पर अमीर खुसरो का नाम सुना हुआ है। वे तुर्क थे और उनका परिवार दो दो या तीन पीढ़ियों से संयुक्त राज्य में बसा हुआ था। लेखक बता रहे हैं कि जो अमीर खुसरो थे वे मूल रूप से वे तुर्की थे, थे लेकिन उनके परिवार की दो या तीन पीढ़ियाँ संयुक्त राज्य में रह रही थीं और वे चौदहवीं शताब्दी के दौरान अफगान सुल्तानों के शासनकाल में रहे हैं। वे फारसी के चोटी के कवि थे और उन्हें संस्कृत का भी ज्ञान था। और लेखक ने यहाँ पर हमें अमीर खुसरो जी का परिचय दिया है कि वे चौदहवीं शताब्दी के दौरान बहुत सारे अफगान सुल्तानों के शासनकाल में भी रहे हुए हैं और वे जो फारसी के बहुत ही प्रसिद्ध चोटी के कवि थे और उन्हें संस्कृत भाषा का भी ज्ञान था। वे एक महान संगीतकार भी थे और उन्हें उन्हें भारतीय संगीत में कई मौलिक उद्भावनाएँ की थी। और जो अमीर खुसरो भी थे, जो अमीर खुसरो थे, वे एक महान संगीतकार थे और उन्होंने हमारे भारत के संगीत में बहुत सारी मौलिक उद्भावनाएँ भी की हुई थी। कहा जाता है कि भारत के लोकप्रिय तंत्री वाद्य सितार का आविष्कार उन्होंने ही कहा किया था और ऐसा मानते हैं कि हमारे भारत में जो लोकप्रिय वाद्य यंत्र है, जिसको हम सितार कहते हैं तो जो सितार का आविष्कार है, वह भी उनके द्वारा ही किया गया था। उन्होंने ऐसे कई विषयों पर रचना की, जिनमें भारत ने विशेष प्रगति की और साथ ही साथ अमीर खुसरो ने ऐसी बहुत सारी रचनाएँ की थी, जिनमें हमारे भारत ने बहुत ज़्यादा तरक्की की थी। इनमें धर्म, दर्शन, तर्कशास्त्र, भारत भाषा और व्याकरण, जो कि संस्कृत व्याकरण थी, के अतिरिक्त संगीत, गणित, विज्ञान और आम का फल है। तो लेखक ने बताया कि किस प्रकार से उन्होंने हमारे भारत में कितनी सारी रचनाएँ की थी और और इन सब का हमारे भारत को बहुत अच्छा परिणाम हुआ। उनकी प्रसिद्धि का आधार उनके लोक प्रचलित गीत हैं, जिन्होंने जिन्हें उन्होंने बोलचाल की सामान्य भाषा में लिखा था। और जो अमीर खुसरो हैं तो उनकी प्रसिद्धि का जो मूल आधार था, वह था उनके लोक प्रचलित गीत, जिसके जिन्हें उन्होंने हमारी सामान्य बोलचाल की भाषा में लिखा था। अब जब वो बोल, सामान्य बोलचाल वाली भाषा में गीत लिखेंगे तो उनके गीत लोग जन जन तक पहुँचेंगे और जनता उनको प्रसिद्धि के ताज पर ही पहुंचाएगी। उन्होंने ग्रामीण जनता से केवल उसकी भाषा ही नहीं ली, बल्कि उनके रीति रिवाज और रहन सहन के ढंग का भी वर्णन किया है। लेखक बता रहे हैं कि जो अमीर खुसरो हैं, उन्होंने सिर्फ़ ग्रामीण जनता की भाषा का ही प्रयोग नहीं किया, बल्कि उनके रीति रिवाज और उनके जो भी रहन सहन होता है, उसका भी वर्णन किया हुआ है। उन्होंने विभिन्न ऋतुओं और जीवन के विभिन्न पहलुओं पर गीत लिखे। वे गीत अब भी उत्तर और मध्य भारत के किसी भी गाँव या नगर में सुनाई पड़ सकते हैं। और जो अमीर खुसरो थे तो उन्होंने विभिन्न ऋतुओं मतलब जितने भी मौसम होते हैं तो उन ऋतुओं और जीवन के बहुत सारे पहलुओं पर गीत लिखे और वे गीत आज भी हमारे उत्तर और मध्य भारत में किसी भी गाँव या शहर में सुनाई दिए जा सकते हैं। अमीर खुसरो ने अनगिनत पहेलियाँ भी लिखी थी। जो अमीर खुसरो थे, उनमें बहुत सारी प्रतिभाएँ कूट कूट कर भरी हुई थी। उन्होंने पहेलियाँ भी लिखी हुई थी। अपने लंबे जीवन काल में ही खुसरो अपने गीतों और पहेलियों के लिए बहुत प्रसिद्ध हो गए थे और अपने बहुत लंबे जीवन काल में ही जो खुश, अमीर खुसरो थे, वह अपने गीतों और पहेलियों के द्वारा प्रसिद्धियाँ पा चुके थे। ऐसी कोई और मिसाल नहीं मिलती जहाँ 600 साल पहले लिखे गए गीतों की लोकप्रियता आम जनता के बीच बराबर बनी रही हो। लेखक कह रहे हैं अमीर खुसरो के अलावा ऐसी कोई भी मिसाल नहीं है जहाँ पर जो गीत 600 साल पहले लिखे गए थे तो वो गीत आज भी हमारी आम जनता के बीच उतने ही लोकप्रिय हैं और बोलों में बिना परिवर्तन किए भी अब भी उसी तरह गाए जाते हैं। और जो अमीर खुसरो के जितने भी उनके द्वारा लिखे गए गीत हैं और उनके जो बोल हैं तो वो किस तरह उनमें अभी भी कोई भी परिवर्तन नहीं किया और वे अभी भी उतने ही लोकप्रिय हैं और उसी तरह गाए जाते हैं। तो लेखक ने हमें इस पाठ में बताया कि किस प्रकार से हमारे भारत में गुरु नानक देव और अमीर खुसरो रहे हैं और हमारी भारतीय संस्कृति किस तरह से बहुत सारे देशों ने अपनाई है। साथ ही साथ लेखक ने बताया किस प्रकार से हमारे भारत में जब मुगल शासकों का।
आधिपत्य हुआ तो उनकी और हमारे संस्कृति का विकास हुआ। मतलब उनकी कुछ उनकी संस्कृति ले गई, कुछ हमारी संस्कृति ले गई, तो मिली जुली संस्कृति का विकास हुआ। और कब हमारे देश में कबीर आए, कबीर और गुरु नानक, जो कि हमारे बहुत देश के बहुत बड़े धर्म सुधारक थे और इन्होंने से सबसे ज़्यादा हमारे देश की जो वर्ण व्यवस्था थी उसकी निंदा की थी। और अमीर खुसरो जी के बारे में बताया कि जो कि मूल रूप से तो तुर्की के थे, लेकिन उनकी बहुत सारी पीढ़ियाँ जो अभी भी यह अभी भी संयुक्त देश में ही रह रही थी। अर्थात जो अमीर खुसरो थे वो उनकी लोकप्रियता के बारे में भी नेहरू जी ने हमें इस पाठ में बताया था कि किस प्रकार से उनकी जो भाषा थी वह आम जनता के लिए भाषा थी, इसलिए वह ज़्यादा लोकप्रिय भाषा थी। हमारे यह पाठ यहीं पर समाप्त होता है। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।